Hello and welcome back my dear friends. आज आप लोगों को थंबनेल और टाइटल के थ्रू ये पता चल गया कि मैं क्या बताना चाह रहा हूँ। जी हाँ, आज मैं IBPS PO, IBPS Clerk या फिर SBI की बात कर लें, ये बहुत अच्छा न्यूज़ है क्योंकि जो आपका अभी सिनेरियो चल रहा है, इस सिनेरियो में भी जब आपको ऐसा कुछ न्यूज़ मिले और जब आपका IBPS PO या फिर क्लर्क के लिए जो रिक्रूटमेंट का प्रोसेस है, जो वैकेंसीज है वो इंक्रीज जब होगा तो डेफिनेटली बहुत अच्छी बात है। और मैं आज इन्हीं चीज़ों पे बात करता हूँ। सबसे पहले मैं आप लोगों के सामने तीन पॉइंट रखता हूँ और ये तीन पॉइंट क्या है। सबसे पहले पीएमसी, दूसरा आपके पास होगा क्या, यस बैंक, और तीसरा कोविड नाइनटीन। मैं पीएमसी क्यों बोला यहाँ पर, और पीएमसी बहुत दिन पहले का न्यूज नहीं है, पीएमसी रिसेंट न्यूज है, Punjab and Maharashtra cooperative bank. जब ये कोलैप्स हुआ था तो क्या लूज हुआ था, इसमें सबसे ज्यादा क्या प्रॉब्लम हुआ? जब ये पूरा सिस्टम जो बैंकिंग सिस्टम है वो कोलैप्स हुआ तो पब्लिक का जो ट्रस्ट है वो लूज हुआ। लिटरली पब्लिक का जो एक ट्रस्ट था इन बैंकों के ऊपर कि मेरा डिपॉजिट यहां सेफ है, ये लूज हुआ, राइट। यही चीज आपका यस बैंक था। जब यस बैंक सिस्टम, जब यस बैंक ऐसा कोलैप्स होता है तो फिर क्या लूज होता है? पब्लिक ट्रस्ट, जो डिपॉजिटर है उसके ट्रस्ट कि मेरा जो डिपॉजिट है वो सेफ है या नहीं है, यही चीज होता है लूज। और तीसरा कोविड नाइनटीन। कोविड नाइनटीन मैं इसीलिए बता रहा हूं क्योंकि जो अभी सिचुएशन चल रहा है उसके हिसाब से आम जनता, आप और हम जब सोचते हैं कि हमारा जो पैसा बैंकों में है, जो नॉर्मल पब्लिक सोचती है हमारा पैसा जो बैंकों में है, कल दिन ऐसा ना हो कि ये बैंक हमें पैसा दे ही ना पाए, राइट। जो अभी बिजनेस है बैंकों के पास, तो ये ऐसा हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है कि बैंक ये पैसा रीपे ही नहीं कर पाए जो डिपॉजिटर का पैसा उसके पास है। तो यहां पे भी एक ही इशू आ रहा है, क्या? पब्लिक ट्रस्ट का। और जब पब्लिक ट्रस्ट का बात आता है तो यही आपके लिए अच्छा न्यूज था IBPS PO के लिए, क्लर्क के लिए और इवन SBI के लिए, या आरआरबी की भी बात आप कर सकते हैं, या कोई भी बैंकिंग और इंश्योरेंस सेक्टर की बात कर सकते हैं। मैंने क्यों बोला ऐसा, और बहुत क्लियरली मैं ये बात रखता हूं कि जो डिपॉजिटर का पैसा इन प्राइवेट सेक्टर बैंकों के पास था, राइट, तो वो धीरे धीरे डिपॉजिटर अपने अमाउंट को निकाल के विड्रॉ करके इन पब्लिक सेक्टर बैंकों के पास रख रहे हैं। और इसके पीछे क्या कारण है? जो एक गवर्नमेंट का स्ट्रांग पोजीशन है पब्लिक सेक्टर बैंकों में, उनको लगता है कि हमारा अगर डिपॉजिट यहां पे है तो वो बिल्कुल सेफ है, क्योंकि जो प्रिकॉशनरी मेजर गवर्नमेंट ले रही है डेफिनेटली उनका अमाउंट वहां पे सिक्योर है। और यही कारण है कि आज इन तीनों कारणों के वजह से जो स्मॉल एनबीएफसीज है, जो कि एमएसएमई को ज्यादा से ज्यादा लोन प्रोवाइड करती है, या फिर स्मॉल प्राइवेट सेक्टर बैंक हो गया, इसमें जो पैसा था वो पब्लिक विड्रॉ करके और पब्लिक सेक्टर बैंकों में ये पैसा रख रही है। अब मैंने क्यों यहां पर ये बात बोला आप लोगों को, देखिए, जब ये पैसा पब्लिक सेक्टर बैंक में इस समय में आ रहा है, इस समय में डिपॉजिट हो रहा है, this is known as new to bank, जिसको हम लोगों ने एनटीबी बोलना होता है और हम लोग इसको एनटीबी बोलते हैं। मतलब न्यू जो कस्टमर होते हैं वो बैंक आ रहे होते हैं, उनका फुटफॉल बैंकों में होता है, that is new to bank. जो कस्टमर आज तक पब्लिक सेक्टर बैंक की बजाय प्राइवेट सेक्टर बैंक में जा रहे थे, क्यों जा रहे थे? उसका बस एक ही रीजन होता है, that is quality of service. जब उनको अच्छा क्वालिटी ऑफ सर्विस मिलता है तो वो प्राइवेट सेक्टर बैंक को चूज करते हैं, राइट। अब एक बात सोचिए कि आप और हमारा पैसा जो बैंकों में है, एक आम जनता बन के आपको सोचना है कि आपका पैसा बैंक में है, आपको क्वालिटी ऑफ सर्विस अच्छा चाहिए या फिर आपका डिपॉजिट जो पैसा है वो वापस चाहिए। जब ये सिचुएशन आता है तो डेफिनेटली जनता के पास ये एक बात आता है कि हमारा जो पैसा उस बैंक में है वो पैसा मुझे सिक्योर मिल जाए, वो पैसा मुझे पूरा का पूरा अमाउंट मिल जाए, वो वेस्ट ना हो, लूज ना हो, वो नहीं खोना चाहता वो पैसा, क्योंकि हार्ड अर्न मनी होता है। इसीलिए बोला जाता है that public money is hard earn money, right. और मैं एज ए बैंकर नहीं बोल रहा हूं, मैं एज ए नॉर्मल पब्लिक अभी बात कर रहा हूं कि आपका और हमारा एक ही मोटो होता है कि वो पैसा आपको मिल जाए, वो पैसा आपका लूज ना हो। तो जब बैंकों के पास पैसा का बात आता है तो वो बैंकों से पैसा निकाल के आज पब्लिक सेक्टर बैंक में डिपॉजिट हो रहा है ये पैसा। तो जो बैंक आज पब्लिक सेक्टर बैंक का जो हालत है वो अगर कोविड नाइन्टीन के कारण कुछ भी गड़बड़ होता है, कुछ भी अगर मान लो कि ये बैंकिंग बैलेंस जो है, जो एक तरीके से बैलेंस हो रहा है हमारा सिस्टम, वो अगर थोड़ा सा भी अनबैलेंस सिचुएशन में जाता है तो ये जो न्यू कमर्स होते हैं, जो न्यू कस्टमर्स होते हैं, that is NTB to bank, ये हमारा जो सिस्टम होता है उसको लिटरली बैलेंस कर देते हैं, राइट। और यही बहुत बड़ा न्यूज है कि जब इस सिचुएशन से हम लोग ऊपर उठेंगे, ओवरकम करेंगे, तो डेफिनेटली जो हमारा ये न्यू कमर्स है, जो एनटीबी हमारे बैंकों में, ये हमारे बैलेंस, जो बैंकिंग सिस्टम का बैलेंस है उसको डेफिनेटली इक्वलिंग करेगा, उसको डेफिनेटली सही पोजीशन पे ला देगा। और जो हमारा बिजनेस लूज हो रहा था, या फिर हमारा अगर बिजनेस लूज होगा या फिर नहीं भी हो तो बहुत अच्छी बात है, तो उसके वजह से जो भी प्रॉब्लम क्रिएट होगा that problem definitely gonna solve due to this NTB. क्या क्लियर है ये चीज? और मैं यही आपको बताना चाह रहा था कि पब्लिक सेक्टर बैंकों के ऊपर एक ट्रस्ट डेफिनेटली गेन हो रहा है इन तीनों कारणों की वजह से। सबसे बड़ा पीएमसी हो गया और सबसे बड़ा दूसरा आपका येस बैंक हो गया। इसके वजह से जो पब्लिक ट्रस्ट है वो पब्लिक सेक्टर बैंकों के ऊपर हो रहा है।
राइट। तो और ये मेरा रिपोर्ट नहीं है, ये मैं खुद से नहीं बता रहा हूं, ये मूडी का रिपोर्ट है और मैं अभी फिलहाल मूडी का रिपोर्ट ही पढ़ रहा था और आप लोगों के साथ सोचा कि ये शेयर कर दूं, क्योंकि देखिए हर एक चीज को कोरिलेट किया जाता है। आपने रीजनिंग पढ़ा, आपने क्वांट पढ़ा, कभी भी ऐसा नहीं होता है कि कोरिलेट नहीं होता है। डेफिनेटली जब आप इस चीज को कोरिलेट करेंगे तो आपको ये पता चल जाएगा कि इसका कहाँ पर सबसे बड़ा इंपैक्ट पड़ेगा। और फ्यूचरिस्टिक थोड़ा सा हो के देखिए, क्योंकि आप अब ग्रेजुएट हो, राइट, या फिर आप बैंकिंग के लिए प्रिपेयर हो रहे हो, तो आपके पास जब इंटरव्यू में जाओगे तो डेफिनेटली ये सब क्वेश्चंस अराइज होता है, राइट। वो वहां पर आप आज तक जो भी पढ़ के आए हो, क्योंकि आप एग्जाम तो क्वालिफाई कर ली हो, एग्जाम जब आप क्वालिफाई करके जाते हो इंटरव्यू में, तो वहां पर ये देखना चाहते हैं that was the banking knowledge you have, आप कितना निचोड़ सकते हो उन चीजों को। डेफिनेटली तो बस यही देखा जाता है बैंकों में। और मैं यही आप लोगों के साथ शेयर कर रहा था कि घबराना नहीं है, banking industry will recruit in adverse and adverse situation. So definitely this is a very good news for you all as a banking aspirant. ये एक आप अगर बैंकिंग की तैयारी कर रहे हो या फिर इसका उम्मीद भी रखते हो या फिर सोचते हो कि मुझे करना चाहिए, तो डेफिनेटली ये अच्छी बात है। मैं नहीं मानता कि यहाँ पर कभी भी बैंकिंग में रिक्रूटमेंट बंद होगा, राइट। तो काफ़ी अच्छी बात है, काफ़ी अच्छा बात है कि पब्लिक सेक्टर बैंकों के ऊपर एक ट्रस्ट गेन हो रहा है जो लूज हो गया था। और देखिए हर एक चीज़ का कुछ प्रोज एंड कॉन्स तो होता ही है। अगर कोई चीज़ आज हो रहा है तो डेफिनेटली उसका इम्पैक्ट कुछ होगा, और यही इम्पैक्ट मैंने आपको दिखाया कि कुछ हो सकता है। तो डेफिनेटली IBPS PO Clerk में वैकेंसीज ज़्यादा क्रिएट हो सकता है, या फिर बैंकिंग सेक्टर या इंश्योरेंस में वैकेंसीज क्रिएट हो सकता है। और मैं आप लोगों को इसके न्यूज़ पे भी ले चलता हूँ, आप, आप लोगों को दिखाता हूँ कि क्या मूडी का फाइनली जो रिपोर्ट था उसमें क्या बताया गया है। चलिए देखते हैं इसको।
तो ये देखिए मूडी का रिपोर्ट है और इसमें क्या बताया गया है साफ साफ that financial market will undermine depositor confidence in private sector banks alongside public trust in the uh, public sector bank will remain strong, underpinned by a perception of strong government protections for them. तो देखिए ये मैटर करता है कि गवर्नमेंट प्रोटेक्शंस जो पब्लिक सेक्टर बैंक के ऊपर रहता है, इसके कारण पब्लिक का ट्रस्ट पब्लिक सेक्टर बैंक पर कहीं ना कहीं अब ज़्यादा होगा और हो भी रहा है। That is Moody statement. So normally इसमें जो स्मॉल फाइनेंशियल बैंक है और छोटा-छोटा जो प्राइवेट सेक्टर बैंक है, इन दोनों के ऊपर थोड़ा ज़्यादा इम्पैक्ट होगा, राइट। तो यही मैं रिपोर्ट आप लोगों को दिखाना चाह रहा था। हालांकि इस आर्टिकल के थ्रू एक बार बिल्कुल आप लोग चले जाइएगा, और इसी तरीके से हम लोग कुछ और भी टॉपिक्स को देखते रहते हैं, कुछ पजल्स को बनाते हैं, तो बिल्कुल शेयर कीजिएगा वीडियो।